Hello friends, welcome to my channel Vanita's Makeover में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम सीखेंगे फुल Arms waxing Rica की कैसे करें। तो सबसे पहले मैं प्री क्लींजर लगाऊंगी। प्री क्लींजर लगा के स्किन को प्रिपेयर करेंगे अच्छे से। और इसके बाद powder लगाएंगे। wax को हम ज़्यादा गर्म नहीं लगाएंगे, थोड़ी थिक लेयर में लगाएंगे हम। ग्रोथ की डायरेक्शन की साइड ही लगाएंगे और थोड़ी थोड़ी strips लेके खींचेंगे हम। ये Rica की white chocolate wax use कर रही हूँ मैं। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आने वाली वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। इस wax से टैन भी बहुत अच्छी निकलती है। कई सारे फ्लेवर आते हैं इस इस wax में, white chocolate, dark chocolate, aloe vera, strawberry, banana, बहुत सारे फ्लेवर आते हैं इसमें। आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि लास्ट में मैं एक दो चीज़ें और बताऊंगी wax के बारे में। कि हमें किन किन चीज़ों का के बारे में इसका ध्यान रखना पड़ेगा कि हम wax करते हुए ध्यान रखें, और इसके बाद हमें किन किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए।
इसी तरह से सारी wax करेंगे हम। जो भी एक्स्ट्रा wax है सारी निकाल देंगे। हैंड पे, फिंगर्स पे अच्छे से wax लगाएंगे। इस wax से छोटे छोटे बाल भी निकल जाते हैं। टैनिंग भी बहुत अच्छी निकलती है। ये आप देख रहे होंगे wax हो गई है। और अब हम post oil लगाएंगे इसका। Rica wax की post oil है ये। इसी तरह से हम दूसरी हैंड भी करेंगे।
सेम हम ग्रोथ के साइड wax लगा के strips खींचेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी क्लीन हुई है हैंड। ये आप देख रहे होंगे कि टैन देख लो कैसे निकल रही है। रेगुलर wax कराने से Rica की ग्रोथ भी स्लो आती है, छोटे छोटे बाल भी निकल जाते हैं इससे। जैसे कि हमें नॉर्मल wax हमें बार बार लगानी पड़ती है, ये हमें एक बार लगाने के बाद हमें दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसकी दो तीन चीज़ें हैं जो मैं आपको बताती हूँ कि कभी भी हमने बिना प्री क्लिनज़र लगाए wax नहीं करनी है, क्योंकि स्किन कई बार पील भी हो सकती है। हम इसीलिए प्री क्लिनज़र लगाते हैं कि स्किन को प्रिपेयर करने के लिए, क्योंकि ये wax थोड़ी सी हार्ड होती है। और लास्ट में हमने post oil ज़रूर लगाना है।
क्योंकि हमने ऑयल इसलिए लगाना होता है, हमें स्किन को मॉइस्चराइज करना है, स्किन ड्राई हो जाती है wax के बाद, और हमें कभी भी उसको वाटर से या फिर एस्ट्रिंजेंट से क्लीन नहीं करना, नहीं तो सारी wax चिपक जाएगी। ये मैंने आपको दो चीज़ें बता दी हैं कि आप इसको ज़रूर फॉलो करें। आपने डायरेक्ट कभी भी wax Rica की नहीं करनी है इस तरह से, क्योंकि बहुत क्लाइंट बोलते हैं कि मैंने Rica wax कराई थी तो मेरे पैचेस बन गए हैं। इसीलिए बन जाते हैं क्योंकि वो प्री क्लींजर नहीं लगाते। आप मेरी वीडियो पूरी एंड तक ज़रूर देखिए और सारी वीडियो देखा करें, क्योंकि मैं एंड में बहुत सारी चीज़ें आपको बताऊंगी। आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आप मुझे facebook, Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये देखिए, मैंने post oil भी लगा दिया है। इससे सारी wax अच्छे से निकल जाती है और स्किन मॉइस्चराइज हो जाता है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।